Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। Lakhan का बर्थडे आया था और वो बर्थडे जो था उसका हमने सेलिब्रेशन देखा, जो उनके lakhneet vlog के नाम से उनका चैनल है उसके ऊपर देखा। बहुत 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 ही अच्छा लगा। मतलब ये मैं इसलिए साथ में ले रहा हूँ कि बहुत सारे हम रोस्टिंग वीडियो और ये सब बनाते हैं, पर ये जो कपल है इनकी जो ऑन स्क्रीन जो केमिस्ट्री दिखाई देती है वो अपने आप में लाजवाब है। और साथ साथ जो है ना ये इतने ट्रांसपेरेंट और इतने जीरो फिल्टर लगते हैं कि इनमें ऐसा नहीं लगता कि ये सब चीज़ें कुछ बनाकर बोल रहे हैं या कुछ ऐसा करके बोल रहे हैं। और देखने से हमेशा मतलब अच्छा भी लगता है और कुछ मोटिवेशन भी मिलते हैं। साथ साथ जो है इनकी जो आपस की जो बातें हैं उनको देख के मज़ा आता है। अब इस व्लॉग में कई सारी चीज़ें अच्छी हैं, इसलिए हमने इस व्लॉग को चुना कि इस व्लॉग के बारे में बात करेंगे और आपसे शेयर करेंगे। कोई अपना बर्थडे मनाता है तो अलग अलग तरीके से मनाता है, अपना अपना स्टाइल होता है बर्थडे मनाने का। और यहाँ पर जो इनका बर्थडे जो है इसकी शुरुआत जो होती है वो मॉर्निंग से होती है। अब मॉर्निंग में जैसे ही मतलब नीतू उसको बर्थडे विश करती है कि भाई हैप्पी बर्थडे, तो <laughs> जैसे नॉर्मली होता है कि आदमी जो है कुछ भी बोल देता है, रिप्लाई में सेम बोल देता है, तो उसने भी बोल दिया हैप्पी बर्थडे। मतलब ये कुछ ऐसा है जैसे कि जब न्यू ईयर आता है ना तो आप किसी को विश करते हैं कि हैप्पी न्यू ईयर, तो जवाब में बोलता है सेम टू you. तो समटाइम ऐसा बहुत बार ऐसा हो जाता है कि आदमी आ, उसका रिप्लाई जो है ऐसा ना करके एक आ, जो फंक्शनल रिप्लाई है वो दे देता है सेम टू you type से। तो उसी टाइप से उसने वो नींद में जो इस तरह का रिप्लाई दे दिया हैप्पी बर्थडे टू you. फिर लेकिन उसके बाद में उसको रियलाइज़ हुआ कि भाई ये तो मैंने गलत बोल दिया, मेरा ही बर्थडे है, तो मैं कैसे ऐसे विश कर सकता हूँ अपने आप को। अब बहुत इंटरेस्टिंग बात है, बात ये है कि अगर किसी का बर्थडे आता है तो उसको बहुत सारे लोग बहुत तरह तरह के गिफ्ट देते हैं। यहाँ पर Lakhan ने एक प्लान किया है कि वो ये प्लान किया है कि मेरे बर्थडे गिफ्ट के, के लिए मैं सबको ये कहूँगा कि इस दिन, एक दिन के लिए, सिर्फ एक दिन के लिए आपको मेरी बात माननी होगी। It means जो भी मैं कहूँगा वो आपको करना है, उसमें सवाल नहीं करना और उसको करना ही है बस। तो वो ये देखना चाहता है कि अगर मान लीजिए एक दिन ऐसा आए कि सब लोग जो है उसकी बात सुने तो उसकी ज़िंदगी कैसी होगी। बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, बड़ा इंटरेस्टिंग जो बात है। और अक्सर जो ऐसा होता है कि हम जो चाहते हैं वो होता नहीं है, पर एक दिन तो हमारा भी होना ऐसा चाहिए ऐसा कि एक दिन के हम राजा हों। किससे मांग रहे हैं हम? तो सिर्फ अपने घर वालों से मांग रहे हैं ना, हम बाहर वालों को तो किसी को कुछ इसके लिए कंपेल नहीं कर सकते। तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ रही कि भाई एक दिन के लिए है उसकी बात सबको माननी है। और उसके लिए सबसे पहले उसने नीतू को बात करी कि भाई नीतू तेरे को ज़रा मेरी बात माननी है, मतलब वाइफ, और वाइफ से ये कहना कि तुम मेरी बात मानो और पूरे दिन मेरी बात मानोगी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग साउंड होता है। तो वो बड़े मज़े से कहता है और वो कहती है तो मुझे करना क्या होगा कि बस वही करना होगा जो कि मैं कहता हूँ। तो एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि अगर वाइफ सारा दिन वही बात करे जो आप कह रहे हैं तो वो दिन कैसा होगा, आप लोग भी इमेजिन कीजिएगा और करके देखिएगा जिन जिन की वाइफ हैं, तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ रहेगी। तो देखिए ये कितना मुश्किल टास्क है ख़ास तौर से वाइफ के लिए कि हस्बैंड की जो भी बातें हैं वो उस दिन आपको माननी है, और उसका ही जो है नीतू को आसान नहीं लगता और उसे लगता है कि पता नहीं दिन में क्या क्या करना पड़ेगा, तो वो इमीडिएटली रिएक्ट करती है और कहती है कि भाई मेरे को तुम्हारी बात नहीं माननी, क्योंकि बर्थडे गिफ्ट की बात है ना, तो बर्थडे गिफ्ट मैंने तुम्हारा ऑलरेडी ले लिया है, तो इसलिए जो तुम ऐसा मत कहो, मैंने तुम्हारे लिए ऑलरेडी गिफ्ट ले लिया तो मैं और कोई गिफ्ट अब तुम्हारे लिए नहीं करने वाली। उस पर वो बड़े मज़े से जवाब देता है कि नहीं नहीं ये गिफ्ट मुझे नहीं चाहिए, तो चाहे गरीबों में बांट दे चाहे किसी में भी कर दे, पर मेरे को जो गिफ्ट चाहिए वो यही चाहिए कि तुम मेरी बात मानो। तो देखिए वाइफ और हस्बैंड जो है ना वो ऐसे होते हैं कि घर के अंदर रखे हुए बर्तनों की तरह होते हैं, वो आपस में खनकते रहते हैं लेकिन उसके बाद में भी वो साथ साथ ही चलते रहते हैं। तो यही ज़िंदगी है और इसी का परिणाम होता है खट्टी मीठी यादें, और यही जो है इनके व्लॉग में दिखाई देता है और इनके आपस का जो रिलेशन है वो ऐसा ही लगता है और यही अच्छा लगता है, और इसी से ज़िंदगी जो है ना ज़िंदा दिल लगती है और जीवित रहती है। अगर सब कुछ हमारे अनुसार होगा, मोनोटोनस होगा, तो शायद हम भी बोर हो जाएंगे, हम ये नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद नीतू जिस स्टाइल से लॉबी में जाती है, यानी कि होटल की लॉबी में जाती है, वो बिल्कुल टोटली बचपना लगता है और देखकर बड़ा अच्छा लगता है कि ये लोग जो हैं बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे होने चाहिए और जिसको देखकर आपको मज़ा आएगा। और वो उसके बाद में अपनी सिस्टर यानी पूनम के रूम में जाते हैं तो उसको भी मजाक करके कहते हैं कि तेरे रूम से इतनी ज़्यादा बदबू है कि तो, तो जो बाहर नहीं आ सकता और कोई अंदर जा नहीं सकता। तो ये एक निंजा टेक्निक है कि कोई भी अपने रूम में ना जाए तो उसके लिए उसमें इतनी गंदी स्मेल करके रखो तो उसकी हिम्मत ही नहीं होगी, एक बैठ जाओ। और फिर वही बात होती है, पूनम भी जो है ये बात मानने से इनकार कर देती है कि वो सारे दिन वो उसकी बात मानेगी, क्योंकि उसने भी एक गिफ्ट ले रखा है उसके लिए, तो वो भी मानने को तैयार नहीं। कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आदमी को अपने अनुसार काम कराना कितनी मुश्किल काम है, चाहे वो अपने घर के लोग ही क्यों ना हो। अब दूसरी सबसे इंटरेस्टिंग चीज़, वो दोनों मिलकर अब जाते हैं गूगल ऑफिस। गूगल ऑफिस यानी कि ये यूट्यूब चैनल है वो गूगल का ही बनाया हुआ है, तो गूगल ऑफिस को देखना, यूट्यूब ऑफिस को देखना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इनका जो ऑफिस होता है ये नॉर्मल ऑफिस से बिल्कुल डिफरेंट होता है और उसका एंट्रेंस ही बड़ा खूबसूरत बना हुआ है। और साथ में जब एंट्रेंस के लिए गेट पास निकाले जाते हैं जो बेसिकली आपके नेम से निकलते हैं, ये लोग इसके बाद में लॉन्च में गए। लॉन्च में सारा सारा लंच लगा हुआ था। वो बेसिकली जो गूगल के एम्प्लॉयज़ हैं उन लोगों के लिए लगा हुआ था। और लंच में भी लॉट ऑफ वैरायटीज़ वहाँ पे रहती हैं। और लंच इतना स्पेशल होता है कि जो भी चीज़ है, जैसे उन्होंने सलाद मांगी थी तो उनको रेडीमेड सलाद तभी की तभी बनाकर दिया गया था, फ्रेश सलाद। इंटीरियर इतना खूबसूरत था कि बहुत ज़्यादा। इसके बाद में एक मीटिंग रूम में गए जो गूगल का इनफॉर्मल रूम था, मीटिंग रूम था, और ये भी बड़ा ही अपने आप में बहुत खूबसूरत बना हुआ था। और ऑफिस में ही थोड़ा सा रेस्ट रूम, गेम रूम, गेम भी अलग अलग टाइप के हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा थक गए हैं, लगता है कि थोड़ा सा अपने आप को डल महसूस कर रहे हैं, तो आप एक्सरसाइज करने के लिए वहाँ ट्रेडमिल है। तो वहाँ इसके अलावा कुछ और भी जैसे झूले टाइप का जो होता है वो भी है वहाँ पर, तो आप वहाँ पे भी एंजॉय कर सकते हैं। सब कुछ इतना आर्टिस्टिक स्टाइल में वो सब सजाया गया है। वहाँ पर एक जो है बेकिंग हाउस भी है जहाँ पर कि थोड़ा बहुत स्नैक्स वगैरह खा सकते हैं, वो भी अब काफ़ी सजाया हुआ था। इसके अलावा एक टेबल है जो मीटिंग टेबल है, उसके साथ में जितनी भी जो सो कॉल्ड चेयर लगी हुई हैं वो स्विंगिंग चेयर है, यानी एक अलग ही आइडिया के साथ में आप वहाँ पर काम कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, रिलैक्स कर सकते हैं। कैफ़े बना हुआ है, लाइब्रेरी बनी हुई है और एक इवेंट प्लेस बना हुआ है जो पूरी तरह से साउंड प्रूफ है। वहाँ पर कुछ प्रोग्राम्स किए जा सकते हैं। और लास्ट में उन लोगों को दोनों को एक एक गिफ्ट भी दिए गए, क्योंकि उन्होंने फ़ैन फेस्ट में जो परफॉर्म किया था उसके लिए। कुल मिला के ये है कि गूगल का ऑफिस देखना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और जिस तरह का वहाँ इंटीरियर ये सब किया गया है, आईटी कंपनीज़ में आजकल धीरे धीरे वो कल्चर आ रहा है कि वहाँ सिर्फ काम की ही बात नहीं होती है, आपका जो मेंटल प्रेशर है वो सब रिलीज़ करने के लिए ये सब चीज़ें बनाई जा सकती हैं, क्योंकि वर्क प्लेस एक गुड प्लेस बने इसके लिए ये काम किए जाते हैं। फिर वापस आते हैं उसी कॉन्सेप्ट पे, उसी टास्क पे जो कि आज मॉर्निंग में शुरू हुआ था कि उसको नीतू को सारी बातें Lakhan की माननी है। तो देखिए ये एक टास्क ऐसा भी हो सकता है कि आप दूसरे को चिढ़ाने के लिए या परेशान करने के लिए उसका यूज़ करें, बट ऐसा नहीं है। उसका दिल इतना अच्छा है कि वो ये चाहता है कि जो नीतू जो है उससे परेशान ना हो, और अगर उसको थोड़ा सा टायर्डनेस हो रही है तो वो आराम से सोए, और बिल्कुल आराम से सोए, वो उसका पूरा ख्याल रख रहा है और ख़ुद अपना काम कर रहा है, जो कि वो जूम मीटिंग करनी है उसने अपने जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनको हाय कहने के लिए, बर्थडे विशेष पर थैंक यू कहने के लिए। कितनी अच्छी लगती है इन लोगों की आपस की ये केमिस्ट्री और आपस की ये बातें। अब देखिए Lakhan के दिल की प्रायोरिटी देखिए कि वो बर्थडे के दिन अपने जो सब्सक्राइबर हैं, अपने व्यूअर्स हैं, उनसे एक बड़ा ही प्यारा सा गिफ्ट मांग रहा है। और गिफ्ट क्या मांग रहा है कि वो ये कहना चाहता है कि किसी एक दिन, हफ्ते में एक दिन आप जो एथनिक ड्रेस हैं, यानी कि आपकी जो कल्चरल ड्रेस हैं, जो इंडियन ड्रेस हैं, वो एक दिन कम से कम ज़रूर पहनिए, जिससे कि हमारा जो कल्चर है ना वो ज़िंदा रहे। और ये कितनी अच्छी बात है कि हम लोग जो है वेस्टर्न आउटफिट्स और ये सब जो है पहनते रहते हैं और बड़ा खुश रहते हैं। तो एक दिन तो कम से कम अपने कल्चर को ज़िंदा रखें और अपने बच्चों के लिए भी ये सामने एक एग्जाम्पल रखें कि भाई ये ड्रेसेस जो है हमारी अपनी ड्रेसेस हैं। सेकेंडली दूसरा उसने जो एक गिफ्ट मांगा है वो ये है कि किसी भी स्ट्रीट डॉग को, किसी भी एक स्ट्रीट डॉग को आप डेली कुछ ना कुछ खिलाएं, यानी उसको फीडिंग करने का एक ज़रिया बनाएं और एक डॉग को कम से कम करें। और उसको वो बड़े अच्छे तरीके से समझाता भी है, वो कहता है एक दिन आप देकर तो देखिए, जब दूसरे दिन जब आप उसके पास से गुजरेंगे तो वो आपको ऐसी नज़रों से देखेगा कि आपको ज़रूर उससे प्यार हो जाएगा। और इस तरीके से वो जो है वो आपके साथ में ही चलेगा, आपके साथ में ही बात करेगा। तो ये कितनी अच्छी बात है, उसने किस तरीके से समझाया। साथ साथ वो ये भी कहता है कि अगर आप डेली ऐसा करते हैं तो ये जो कुत्ते होते हैं या डॉग्स होते हैं ये आपकी मुसीबतों को अपने ऊपर ले लेंगे, हर लेंगे, यानी कि उस मुसीबतों को ख़त्म करेंगे। और वो ये दुआ भी दे रहा है कि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा ही अच्छा हो। तो ये दो प्यारे प्यारे से गिफ्ट उसने अपने सब्सक्राइबर व्यूअर से मांगे हैं। तो यही है उनके दिल की प्योरिटी। दोनों के दोनों इस तरह का व्लॉग बनाते हैं कि उसमें कुछ भी हमें नेगेटिव नहीं लगता और सब कुछ पॉजिटिव वाइब आती है। जो भी देखेगा उनको कुछ ना कुछ उसमें देखने में अच्छा लगेगा। तो ये पॉडकास्ट हमने इसीलिए बनाया, एक पॉजिटिव वाइब सबको जानी चाहिए इस व्लॉग के ज़रिए से। और इस तरीके से हम ये देख सकते हैं कि किस तरह से एक आप अपने बर्थडे को किस तरह से स्पेशल बना सकते हैं। इन्होंने अपने तरीके से इसको स्पेशल बनाया। देखिए वाइफ हस्बैंड के जो रिलेशन होते हैं वो इसी तरह टाइप के होते हैं, लेकिन ये करना कि भी कोई उसके लिए एक दिन अपना दे दे पूरा। देखिए हम रोज़ ही कुछ ना कुछ करते हैं, लेकिन एक दिन कम से कम उस बर्थडे वाले दिन हम इस तरह का कुछ करें जिससे कि उसको अच्छा लगे। तो अगर आप इनके रेगुलर व्यूअर हैं तो डेफिनेटली आपने ये वाला व्लॉग देखा होगा और एंजॉय भी किया होगा। और अगर आप रेगुलर व्यूअर नहीं हैं तो आप प्लीज़ ये वाला बर्थडे वाला व्लॉग ज़रूर देखिएगा, आपको देखकर बहुत अच्छा लगेगा। दो चीज़ें अच्छी लगेंगी, एक तो ये लोग कितनी अच्छे तरीके से बनाते हैं, आपस के रिलेशन कितने अच्छे हैं, किस तरह प्यार से लड़ते झगड़ते हुए भी साथ रहते हैं। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी चीज़ जो मिलेगी यहाँ पर देखने को, वो मिलेगा गूगल ऑफिस, जो सबके लिए एक ड्रीम ऑफिस है, जो गूगल का ऑफिस है और यूट्यूब का ऑफिस है। क्योंकि आज की डेट में ये बहुत बड़े नाम हो गए हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में, इनका कोई और कंपैरिजन नहीं है और कॉम्पिटिटर भी नहीं है। तो इस तरीके से गूगल का ऑफिस देखना, जो गूगल का ऑफिस एक काम करने वाला ऑफिस कम और एक एंजॉय करने वाला प्लेस ज़्यादा है, जहाँ लोग अपना काम बड़े एंजॉयमेंट के साथ कर सकते हैं, बड़े विदाउट एनी प्रेशर कर सकते हैं और जितना टाइम चाहे उतना स्पेंड कर सकते हैं। थकावट हो तो उसके लिए भी वहाँ पर सब चीज़ें हैं, आप अपनी थकावट दूर कीजिए, एंजॉयमेंट कीजिए। फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं या बोर हो रहे हैं तो वो सब चीज़ें हैं। तो ये एक अच्छा पॉडकास्ट हमने बनाने के लिए ये किया और ये पॉडकास्ट आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।